नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप लोग ज्योतिष ज़रा हट के, मैं हूं आपके साथ आपका Astrofriend santosh santoshi। र-, खास तौर पर शयन कक्ष से संबंधित जानकारी देने जा रहे हैं। शयन कक्ष में सामान्यतया हम सब अपने जीवन के सबसे आरामदायक और स्वर्णिम पलों को जीते हैं। अविवाहित हैं तो अपने शयन कक्ष में हम बहुत रिलैक्स फील करते हैं। विवाहित हैं तो पत्नी और पति दोनों शयन कक्ष में बहुत आराम भरे सुकून के पल जीते हैं, अगर सब कुछ अच्छा चल रहा है तो। नहीं तो वही शयन कक्ष युद्ध के रूप में भी तब्दील हो जाता है, वही शयन कक्ष अस्पताल बन जाता है, वही शयन कक्ष फांसी का फंदा लटका के कोई उसी में मर भी जाता है। कुछ भी हो सकता है। लेकिन सामान्यतया शयन कक्ष आप सबका, हम सबका आराम का जगह है, सुकून का जगह है, शांति का जगह है, शयन का जगह है। शयन कक्ष नाम ही उसका है। अंग्रेजी में बेडरूम कहते हैं, बेड माने बिस्तर, बिस्तर का कमरा। आप सबको पता है कि हर वस्तु का अपना एक ऑरा होता है, अपना एक प्रभाव होता है, उसका एक आभा चक्र होता है हर वस्तु का। दवाइयों का भी है, जूते चप्पल का भी है, चक्कू हंसुआ खुरपा का भी है। आप लोग हंसुआ खुरपा जानते होंगे कि नहीं जानते मुझे नहीं पता, अवधि वाले जानबे करते हैं। हर एक चीज का अपना एक महत्व है। तो आज हम कुछ वस्तुओं के विषय में बताएंगे जिन्हें आप अपने शयन कक्ष से तत्क्षण हटा दीजिएगा और हटाने के बाद उसका प्रभाव देखिएगा। तो सबसे पहली चीज जो शयन कक्ष से आपके हटनी चाहिए, आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, वो है मेडिसिन्स, दवाइयां। निन्यानवे प्रतिशत लोग दवाइयां अपने सिरहाने रखते हैं, खास तौर पर साठ प्लस के रिटायर्ड बुजुर्ग माता-पिता।
उसके पीछे का कारण है सुलभता, आसानी। अब कौन ढूंढने जाए, सिरहाने जो टेबल होता है उसमें ड्रॉर्स होते हैं, उसमें अपना रख दिया। और कुछ लोग तो ऊपर रख देते हैं, टैबलेट्स, सिरप, मशीनें हैं शुगर चेक करने की, बीपी चेक करने की, तमाम चीजें जो होती हैं। इनका प्रभाव देखिए, इनका जो आभा मंडल है, इनका जो ऑरा है दवाइयों का, वह शनि और सूर्य प्रधान है। सूर्य ही शनि को दबाता है, दवा ही बीमारी खत्म करती है। आप शयन कक्ष को देखिए, शयन कक्ष कतई किसी भी कीमत पर सूर्य से संबंध नहीं रखता, यह अंतिम सत्य है। किसी भी वास्तु को आप कभी भी पूरब दिशा में बेडरूम नहीं देख सकते, दक्षिण पश्चिम दिशा में ही बेडरूम बताया जाता है, राहु और शनि की दिशा में, क्योंकि वहां अंधेरा है। अंधेरे में तो आदमी सोता है, जैसे उजाला आया, सूरज की उपस्थिति बेडरूम में हुई, आंख खुल गई। अब बेडरूम किस काम का है? बेडरूम का जो मूल सिद्धांत है वो शनि से संबंधित है। और आपने औषधियां अगर रखा तो सूर्य आ गए, यह असंतुलन की स्थिति बना देगा। तो बेडरूम में नो मेडिसिन्स, दवाओं को आप अपने घर के पूर्वी हिस्से में रखेंगे तो उसका लाभ है कुछ और होगा। करके देखिए, तर्क देता हूं, बिना तर्क की बात नहीं, हवा में बात नहीं करते, तर्क दे रहा हूं, आप समझिए। भाई सूरज की रोशनी आएगी तो कोई सो पाएगा? लाइट ऑफ करके ही तो दुनिया सोती है, और साइंटिफिकली भी ये प्रूव्ड है कि लाइट्स ऑफ करके ही सोना चाहिए। नंबर दो, दीवालों पर, दीवालों पर अगर शयन कक्ष में आपने भगवान की प्रति वो जो है फोटोज, फोटो फ्रेम वगैरह लगाया, यह भी शुभ नहीं है, क्योंकि इसका भी संबंध बृहस्पति, बृहस्पति और सूर्य से होता है। कोई भी देवी देवता सूर्य से डायरेक्ट संबंध रखते हैं, तो इसको भी अगर आप लगाते हैं तो आपको शांति, सुकून के पल नहीं मिलने वाले। हटा दीजिएगा।
जूते चप्पल, जूते चप्पल तो खैर संबंध शनि से रखते हैं, लेकिन चूंकि वो बाहर बहुत सारी चीजों के नकारात्मक प्रभाव लेकर आते हैं, तो जूते चप्पल तो शयन कक्ष तक ही नहीं आने चाहिए, रखना तो बहुत दूर की बात है। बहुत सारे लोग जो रेगुलर पहनने वाले जूते चप्पल नहीं हैं, वो बेड में बने दीवान में डाल देते हैं, वो भी ठीक नहीं है। दिखता है तो उसका नकारात्मक प्रभाव ज़्यादा है, ना दिखने पर प्रभाव तो कम होगा लेकिन नकारात्मक प्रभाव तो रहेगा ही, भले ही परसेंटेज कम हो जाए। कोई भी धारदार चीज, कुछ लोग डेकोरेशन में वो तलवार वलवार लगा देते हैं, धारदार चीजों में जो धार वाली चीजें हैं उनसे और हथियार आदि से, धारदार चीज हथियार ही होता है, उससे मंगल और राहु का प्रभाव परिलक्षित होता है और ये दोनों अंगारक योग बना देते हैं। मंगल और राहु किस नामक योग का निर्माण करते हैं? अंगारक नामक योग का निर्माण करते हैं। इन्हें भी शयन कक्ष में आप कतई ना रखें, अन्यथा धन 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 मर्द मेहरारू लड़िए इतना कि जैसे लागी कि कपार फड़ौल कैली है आपन सभे जनी, एकदम तरपरियन की ना तुड़ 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 लड़ा करिए सभे जनी। नहीं रहना चाहिए, कतई नहीं रहना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जैसे प्रेस और तमाम चीजें जो अति अनिवार्य है वो तो आप मजबूरी बस रखेंगे, लेकिन ना रहे तो सोने पे सुहागा है। और बेडरूम में कभी भी खुली केबल वायर्स नहीं होनी चाहिए, इनसे भी मंगल का ही रेडिएशन बाहर आता है और मंगल किसी भी रूप में पति पत्नी के बीच में अशुभ ही होगा, ये अंतिम सत्य है। तो आज हमने आपको बहुत मूल सिद्धांत बता दिया कि किन किन चीजों को शयन कक्ष में रखना बहुत भारी पड़ेगा। और कुछ वास्तु वास्तु नहीं है भैया, यही सब है जो छोटी छोटी चीजें हैं, इनका हम ध्यान रख लें, सलीके से कर लें तो बहुत चैन की नींद आएगी और मर्द मेहरारू में भी बहुत बढ़िया पटी कई के देखत जा, <laughs> बाहर शुभकामना है। चलिए आज के लिए इतना ही। हमारी, हमारा प्यार, हमारा आशीर्वाद आप सबके साथ सदैव रहेगा। अपना बहुत ख्याल रखिए, हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे।